नमस्कार दोस्तो मैं रूपमतिवर्थे वुपाल से और आपका स्वागत है मेरे चेनल रूपा ग्रीन गाडन में उम्मिद करती हूँ कि आप लोग भी स्वस्त होंगे और अच्छे होंगे जो लोग मेरे वीडियो पहली भार देख रहे हैं वो मेरे चेनल को सब्सक्राइब कर लें और सांती सांत बैल आइकन को भी दबादे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको तो दोस्तो सितंबर का महिना है और दो तिन दिन से बारिष भी हो रही है तो क्यों न हम इस मौसम का फाइदा उठा लें और हम कटिंग लगा लें और इस मौसम में भी अच्छे से कटिंग चलेगी और कटिंग जितनी लगाओगे उतनी कम है जितनी कटिंग लगाओगे धेरो प्लांट पनाओ और अपने आज परोस में बाटो तो दोस्तो चलिए आज मैं कौन कौन से प्लांट के नाम बताऊंगी तो चलिए दोस्तो तो सबसे पहले मैं नाम लोगी ये गुलाब के गुलाब की भी कटिंग लगा सकते हैं और ये देखिए गुलाब कितने सारे लगे हुए हैं हमारे प्लांट पे और ये इधर बटन रो चलेगी और ठंड तक के तो काफी अच्छे फूल दे सकती है यह देखिए बारिस अभी पूरे प्लांट उपर बारिस की बूंदे हैं समझे और दोस्तों अभी आप बालसम की भी कटिंग लगा सकते हैं क्योंकि बीज से लगाने का समय निकल चुका है तो आप कटिंग लगा सकते हैं बालसम की अभी फूल दे सकते हैं यह और दोस्तों फिर में यह ग्लोडिया की बात करूंगी इसकी भी आप कटिंग लगा सकते हैं अभी तो अच्छे से अच्छे फूल आपको ठंड में मिल जाएंगे और फिर में बात करूंगी स्लोशिया स्लोशिया की भी आप क कटिंग लगा सकते हैं फिर मैं बात करूंगी गेंदे की गेंदे की भी कटिंग लगा सकते हैं मैंने भी लगाई है कटिंग भी लगाई है और ये भी लगाया है ये देखिए दोस्तों ये छोटी सी गिलास में मैंने ये कटिंग लगा ये साय सकसेज भी हो गई हो और दोस्त करके रख सकते हैं अभी इसकी कटिंग अच्छे से सकसेज हो जाएगी क्योंकि अभी बारिस खतम नहीं हुए और फिर मैं यह डबल चांदने की बात करूंगे डबल चांदने की भी कटिंग आप लगा सकते हैं बहुत ही आसानी से लग जाएगी यह देखिए दोस्तों यह मे कटिंग लगा सकते हैं फिर मैं बात करूंगी गुल्दाओदी की गुल्दाओदी की भी कटिंग लगा सकते हैं जिसने अगर गुल्दाओदी की कटिंग नहीं लगाई तो वो भी अभी कुल्दाओदी की कटिंग लगा सकते हैं और दोस्तों हिविकस की भी कटिंग लगा ये देखिए छोटी सी छोटी कटिंग इसमें सकसेज हो जाएगी तो कुलियस की भी आप लगा सकते हैं और दोस्तो ये 4 o'clock का प्लांट है 4 o'clock की भी ये कटिंग लगा सकते हैं इसमें भी धेरो फूल आते हैं बहुत ही अच्छा easy to grow प्लांट है इसकी कटिंग लगा सकते हैं अभी अच्छे से लग जाएगी और दोस्तो इंडोर प्लांट जितने भी है उतने सारे इंडोर प्लांट की भी आप कटिंग लगा सकती है बहुत ही अच्छे से चल जाएंगे ये देखिए ये इंडूर प्लांट भी आप लगा सकते हैं जैसे ये पॉलका डॉट है और ये पीलिय प्लांट है इधर ये रोयो प्लांट है और इधर ये परपल हाट है फिर में अरेलिया की बात करूंगी ये सफलेरा है और ये सिंगोनियम है काफी क्रोटोन की भी आप लगा सकती वो भी एजी लग जाएंगी फिर मैं ये कनेर की बात करूंगी इसकी भी कटिंग लग जाती है और दोस्तो कड़ी पत्ता की भी आप कटिंग लगा सकते हैं इसकी भी आप लगाओगे तो अभी अच्छे से रूट्स बन जाएगी इसकी और ये देखिए सुीट पटेट वाइन है इसकी भी मैंने कटिंग लाक्य लगाई है और ये देखिए सक्षेज हूगई है ये हमारे कलेरफुल बनाने के लिए काफी अच्छा रहल है कामिनेशन होगा इसका जैसे ये मैंने इस कलेर की लगाई है और ये dark color की भी लगाई ये भी sweet potato wine है ये हमारे garden में colorful बनाने के लिए पहुती अच्छा है और दोस्तों ये musanda का plant है इसकी भी आप छोटी सी छोटी cutting लगाओगे तो ये लग जाएगी काफी plant मेरे cutting के द्वारा लगे हुए हैं और फिर मैं बात करूँगी हमारे plant ये एक जोरा की भी cutting देखो मैंने कितनी लगाई है ये देखिए दोस्तों ये cutting से ही मैंने ये एक जोरा लगाया है उधर दूर रखा हुआ है ये देखिए इदर नीचे भी cutting लगी हुई है और ये मीने एक जोरा की cutting लगी हुई है ये देखिए और दोस्तों विनका प्लांट है विनका प्लांट की भी अभी शीट से भी ग्रो कर सकते हैं और इसकी cutting भी लगा देंगे तो cutting भी बहुत अच्छे से चल जाएगी क्योंकि ठंड में काफी अच्छे से फूल देंगे तो आप इनका भी लगा सकते फिर में ड्रेसीना की बात करूंगी ड्रेसीना की भी आप लगा सकते हैं ये भी बहुत ही अच्छा प्लांट है और फिर उस तरफ में डेफिन बाकिया रखा उसकी भी आप कटिंग लगा सकती है तो उसमें भी रूट बन जाएगी अच्छे से और फिर में बात करूंग यह चंपा प्लांट की रेड वाला है इसकी यह कटिंग ही ग्रो की थी इसकी भी कटिंग लगाओगे अभी समय तो लग जाएगी और दोस्तों मनी प्लांट की भी आप अभी कटिंग लगा सकते हैं मनी प्लांट भी पहुती अच्छे से चल जाता है और यह एक शोपिस प्ला जाएगी यह देखिए यह मेरी कटिंग की ही द्वारा लगी हुई है तो तोस्तों यह बंडरिंग जू की भी आप अभी हेंगिंग बास्किट बना सकते हैं इसकी भी कटिंग लग जाएगी और दोस्तों क्लांचों की भी आप कटिंग लगा सकते हैं क्लांचों को अभी अच सक्सेज भी हो गई है यह देखिए अब हर एक कटिंग को निकाल के बताना फिर कटिंग सक्सेज नहीं हो पाती कभी-कभी खराब हो जाती है यह देखिए इसमें रूट्स आ गई है और रूट्स अंदर ही रह गई है यहां से तूट गया है यही होता है कि कभी-कभी हम दिख करेंग सक्टेश हो गई हैं तो दोस्तों इसकी भी कटिंग लगा सकते हैं और दोस्तों ये वंडरिंग्स यूव सब्सक्राइब कर दोस्तों तर्ड़ियो काफि लंबा हो रहा है फिर मैं ये मोग्रय की बात करूंगी इसकी भी आप कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाएगी और फिर जट्रूफा का प्लांट ये भी मेरा कटिंग ही है कटिंग से ग्रो किया है और तुलसी को भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और दोस्तो बोगन बेलिया बोगन बेलिया को भी अच्छे से लग जाएगी कोई सी भी मिट्टी में आप लगाऊगे तो बहुत ही आसानी से यह कटिंग लग जाती है और फिर में बात करूंगी यह आल्मांडा की जाता आप लगा सकते हैं बहुत ही अच्छे से कटिंग लग जाती है ये देखिए मैंने भी कटिंग लगाई है ये ये मेरी आलमांडा की कटिंग है ये तो इसकी भी कटिंग आप लगा सकते हैं रबर प्रांट की भी लगा सकते हैं और ये एक Mexican petunia है इसकी भी cutting लगा सकते हैं तो ये देखिए ये Mexican petunia की मैंने cutting लगाई थी कितनी cutting success हो गई देखिए सभी में जड़ आ गई है ये देखिए white color की है और ये वाली ये थोड़ी से pink color की इसकी भी मैंने cutting लगाई है और अब और लगाऊंगी और दोस्तों ये पथर चठा है इसकी भी आप छोटी सी छोटी एक पत्ती भी लगाऊगी कैसी भी मिट्टी में खुच से गिर जाती है ये भी एक ऐसा plant है कि बहुती आसानी से cutting लग जाती है फिर में ये चंपा की plant करूंगी ये नाग चंपा है इसकी भी ठेरो cutting लग जाती है और ये देखिए दोस्तों जट्रूपा इसकी भी बहुती सुन्दर फुल लगते है और बहुती अच्छा लगता इसकी भी cutting कैसी भी मिट्टी में बहुती आसानी से लग जाती है तो दोस्तों ये थे कुछ प्लांट के नाम तो आप भी इनकी cutting लगा सकते है और अभी बारिस शुरू है कल से ही बारिस आ रही है और दो दिन पहले भी काफी बारिस आई तो इस मुसम में आप अभी cutting लगा लोगे तो बहुती अच्छा रहेगा हमारे प्लांट बहुती अच्छे से बन जाएंगे तो दोस्तों वीडियो में इतना ही अगर आप लोगों को मेरे वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चेनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा धन्यवाद